नमस्कार, आज हम बनाऊंगा सोयाबीन और आलू का कोफ्ता का करी। बहुत ही अच्छा बनने वाला है। इसको बनाने के लिए इधर हम थोड़ा सा अदरक चॉप और सोयाबीन और बॉयल आलू और थोड़ा सा ग्रीन चिली। आप सोयाबीन को गर्म पानी में बॉयल कर लेंगे, उसके बाद उसको पानी जितना निकालने के बाद इसको अच्छा से चॉप कर लेंगे या कीमा कर लेंगे। अब इसमें उबला हुआ आलू को मैश करके इसमें डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरी मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ अदरक चॉप और इसमें डालेंगे धनिया पत्ता। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और थोड़ा इसमें डालूंगा गरम मसाला। अब ये जो पूरा मसाला को है अच्छा से मिक्स करना है, इसको बहुत ही अच्छा से मिक्स करना है, जैसे मसाला सोयाबीन आलू पूरा अच्छा से मैश हो जाए और पूरा एकदम मिक्स होना चाहिए बराबर। अब इसमें हम थोड़ा सा मैदा का यूज़ करूँगा और थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर। अब ये दोनों को बराबर देना है, देकर इसको अच्छा से पूरा मिक्स करना है, जैसे पूरा बहुत अच्छा से मिक्स होना चाहिए। अब देखिए इधर मेरा मिक्स हो चुका है। अब इसको छोटा-छोटा बॉल साइज में बनाऊंगा। आपको जो हिसाब से चाहिए वो हिसाब से आप भी बना लीजिए। ये देखिए हम इधर ऐसे साइज में बनाया हूँ। अब इसको पूरा बनाऊंगा। अब ये देखिए पूरा बहुत ही अच्छा बना हुआ पूरा कोफ्ता देखिए पूरा एक साइज में पूरा बराबर। इसका ऊपर थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर छींट लेंगे और इसको थोड़ा बराबर मिक्स कर लेंगे, जैसे कॉर्नफ्लावर पूरा आपका जो कोफ्ता है पूरा बराबर इसमें मिक्स होना चाहिए। इधर हम थोड़ा सा मैदा का जो बैटर बना लिया वो पतला सा। अब इसमें जितना कोफ्ता है इसको बैटर में डुबाना है और इसको ऑयल हीट होना चाहिए। अब इसमें फ्राई करना है। जब आप फ्राई करें ऑयल का टेम्परेचर थोड़ा हीट होना चाहिए, तभी जो आपका कोफ्ता है अच्छा फ्राई होगा और कोफ्ता आपका फटेगा नहीं, पूरा बराबर कोफ्ता होगा। ये देखिए कोफ्ता मेरा कितना अच्छा बना हुआ। ये ज़रूर आप घर में ट्राई करेंगे, बहुत ही अच्छा और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने के लिए। ये देखिए मेरा पूरा कोफ्ता इधर फ्राई हो चुका है। इसको ओवर फ्राई नहीं करना है और ये पूरा खाने के लिए पूरा सॉफ्ट होगा, बहुत ही अच्छा और स्वादिष्ट भी बनेगा। आप देख सक रहे हैं कितना अच्छा फ्राई हुआ मेरा कोफ्ता। अब हम आपको दिखाऊंगा कोफ्ता का ग्रेवी कैसा बनाना है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लिया हूँ, इसमें थोड़ा सा खड़ा मसाला, दालचीनी, तेज़पत्ता और थोड़ा इसमें साबुत जीरा भी इसमें डाल दूंगा। अब इसको थोड़ा सा फ्राई करने के बाद अब इसमें थोड़ा सा हींग पाउडर भी मैं यूज़ करूँगा। अब ये मसाला को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जैसे ही फ्राई हो जाए अब इसमें one tablespoon ginger garlic paste डालकर इसको अच्छा से थोड़ा भून लेना है। जैसे जिंजर गार्लिक पेस्ट का जो कच्चा स्मेल है वो हट जाना चाहिए। अब इसमें हम तीन प्याज जो है इसको बारीक से पेस्ट कर लिया हूँ। अब इसको भी प्याज को भी अच्छा से भूनना है। प्याज देखिए इधर मेरा भून चुका है बहुत ही अच्छा से।
अब हम इसमें डालूंगा आपका 1 tablespoon green chilli paste. Green chilli paste आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, थोड़ा कम भी डाल सकते हैं, आपको स्पाइसी जैसा रखना है वो हिसाब से आप डालिए। अब इसको भी थोड़ा अच्छा से पका लेंगे। जैसे ही पक जाए अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर आपको डालना है पहले, इसलिए कि हल्दी का जो रॉ स्मेल है वो भी हट जाना चाहिए। अब इसको भी बहुत अच्छा से पका लेंगे। देखिए मेरा मसाला बहुत अच्छा से पक चुका है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के और भी अच्छा से भुनेंगे तो आपको क्या होगा, जो मसाला है पूरा बढ़िया तरीका से मिक्स हो जाएगा। अब हम इसमें टमाटर जो है 3 टमाटर को पेस्ट कर लिया हूँ, अब इसको भी डाल दूँगा। अब टमाटर को अच्छा से पकाना है। अब देखिए स्लो फ्लेम में इसको पकाना है, जब तक मसाला से ऑयल नहीं छूट जाए तब तक इसको भूनना है। अब इसमें 2 टेबलस्पून काजू का पेस्ट है, काजू आप बॉयल कर लेंगे, इसको पेस्ट कर लेंगे। इसको 2 टेबलस्पून काजू पेस्ट भी हम इधर यूज़ किया हूँ। अब इसको अच्छा से पकाना है बहुत ही स्लो फायर से और इसको बढ़िया से भूनना है। अब इसमें 1 टेबलस्पून सॉल्ट डाल दूंगा, स्वाद अनुसार सॉल्ट आप डाल लें। अब इसको अच्छा से पकाएंगे। ये देखिए जैसे ही मसाला थोड़ा पक जाए अब इसमें 1 टेबलस्पून चिली पाउडर डालना है और 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर इसमें डालना है। दोनों बराबर डाल के अब इसको अच्छा से मिक्स करेंगे। ये देखिए मेरा कोफ्ता का ग्रेवी जो आस्ते आस्ते बन रहा है और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। अब देखिए जो कोफ्ता का जो रोगन है मसाला का, देखिए छूट चुका है। ये देखिए रोगन जैसे छूटे आप समझ जाएंगे जो आपका जो मसाला है पूरा अच्छा से भून चुका है और पक चुका है। अब इसमें थोड़ा सा आपका कस्तूरी मेथी जो है उसमें डालेंगे। कस्तूरी मेथी आप जब भी डालें ना, आपका करी का जो फ्लेवर है पूरा चेंज हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा, एकदम बहुत ही टेस्टी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, आपको जो हिसाब से ग्रेवी चाहिए आप वही हिसाब में उसमें पानी आप डाल दीजिए। पानी डालकर इसको ग्रेवी को अच्छा से बॉयल करना है, जैसे ग्रेवी पूरा अच्छा से पके। अब देखिए मेरा ग्रेवी इधर पक चुका है, आप देख सक रहे होंगे बहुत ही स्मूथ और बहुत ही अच्छा और टेस्टी ग्रेवी बना हुआ ये देखिए रेडी हो चुका है। अब ज़रूर आलू और सोयाबीन का आप तो बहुत खाए होंगे, एक बार ये मेरा जो रेसिपी है ये कोफ्ता का, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए घर में। हम 100% आपको बोल रहा हूँ बहुत ही टेस्टी होगा और घर में सब आपका जो डिश है पसंद करेंगे और बहुत ही आपका तारीफ़ ज़रूर करेंगे। अब देखिए मेरा रेडी हो चुका है ग्रेवी। अब हम इसमें कोफ्ता ऐड कर दूंगा। अब इसको स्लो फायर में ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे। जैसे मिक्स हो जाए अच्छा तरीका से, अब इसमें थोड़ा सा धनिया तो आपको डाल देंगे। धनिया डालेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, क्योंकि इंडियन खाना में आपको धनिया डालना 100% ज़रूरी है, तभी जो है खाना का थोड़ा फ्लेवर चेंज हो जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा हम गरम मसाला डालूंगा और थोड़ा चॉप कटा हुआ धनिया पत्ता। आशा करता हूँ सोयाबीन और आलू का कोफ्ता का रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए ऐसे नया नया रेसिपी के लिए।